Hello guys, welcome to new video, उमीद करते हैं guys, आप सभी ठीक होंगे So guys, finally आप लोग को पता है, बजाज की तरफ से new Pulsar 250 को लाँज कर दिया गया है, बजाज ने अपनी तरफ से Guys, sorry, वीडियो दाना में थोड़ा से लेट हो गया, मैं जानता हूँ guys, मैं थोड़ा सा कहीं चला गया था, इस पज़े से मैं थोड़ा से लेट हो गया Guys, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को new Pulsar 250F N250 के बारे में बताने वाला हूँ कि क्या क्या चीजी आपको highlight features बाइक में देखने को मिले है, क्या price है, क्या power है, इसके बारे में बात करने वाले हैं आज की इस interesting वीडियो में Guys, वीडियो थोड़े सी छोटी होगी, क्योंकि मैं आपको highlight features के बारे में बताऊँगा, और बाइक जैसी आप लोगों को देखने को मिलेगी cities में, यानि की मेरे state में जब आ जाएगी, मेरे city में आएगी तो complete आपको review देखने को मल जाएगा तो चली दोस्तो आज की इस वीडियो को start करते हैं, बात करते हैं न्यू 250 के बारे में, अगर चैनल पर पहली बराया हैं तो please अपने बाइक के चैनल को subscribe कर लेना, बेल के अगन को आउन के लिजएगा तक कि ऐसी interesting वीडियो के notification में आप तक पहुंसते रह सकें, आप मेरे वी सेग्मेंट में आईए, वैसे जो power है guys, वो तो आपको लगबख RS की तरह देखने को मिलेगा, लेकिन हा, CC के सेग्मेंट में ये सबसे बड़ी bike हो जाएगी, guys अगर बात करें इस bike के price के बारे में, तो मैं आपको बता दू सबसे पहले दोनो bike का price में थोड़ा सा difference है, F250 ज से लिए अगर बात करते हैं, दोनों bike के सबसे पहले design के बारे में guys, तो जो F है वो आपको फेरिंग देखने को मिलेगी, जो कहिना कहीं आप लोगों को Pulsar 220 F है, इनकी जो AS आती थी 200 उससे inspired है, और वहीं दोस्तों आपको N250 मिलती है, जो कि आप लोगों को थोड़ा- और इस टोक SOC 2 oil-cooled FE engine आपको bike में देखने को मिलेगा, यह चीज़ कहीं लोगों को अच्छी भी लग रही है, कहीं लोगों को बुरी भी लग रही है, क्योंकि हम उमीद लगा के रखे थे कि bike में, भाई 6 gear liquid cool engine आएगा बट ऐसा हुआ ने, बाइक में आप लोगों को 249.07 CC देखने को engine देखने को मिला है, maximum power में 24.5 का PS power है, जो कि 8,750 आरपे में power generate करता है, and maximum torque में 21.5 का intermittent torque दिया गया है, जो कि 6500 आरपे में power generate करेगा, भाईक में आपको power and torque थो ठीक है, थोड़ा देखने, सही देखने को मिला है, लेकिन भाई साहे थोड़ा और ज्यादा power दिया आरपे में भी हम लोग वेट करें कि कब 6 gear है, अगर बजाज देख और नहीं भाईक निकाल दी 250 CC में, लेकिन आज भी भाईस में आपको 6 gear देखने को नहीं मिला, भाईक की जो seat height है इस वह 795 mm की, भाईक की जो ground clearance है इस वह 165 mm की, और भाईक का जो curve weight है इस वह N250 का है 162 kg क एन F250 का है 164 kg, fuel tank capacity दोनों ही भाईक की 14 liter की है, अगर बात करें plates के बारे में तो यहाँ पे दोस्तों आपको front में 300 mm की plate दी गई है, rear में 230 mm की plate दी गई है और यहाँ पे आपको एक D720J भी मिलेगा कि भाईक में आपको single channel ABS देखने को मिला है, तो यह चीज भी मुझे और RS में की देखने को मिलते है, suspension में दोस्तों दोनों ही भाईक में आपको front में telescopic 37 mm suspension मिले है, rear में आपको mono sock suspension दोनों ही भाईक में देखने को मल जाते है, देखिए यहाँ पे जो उमीद थी ना, उसके हिसाब से भाईक को design नहीं किया गया, जो उमीद लगा के रखे थे हम भाई में तो लग रहा था कि भाई इस बाईक में आपको ऐसे सी चीजे मिलने वाली है, जो कि next generation होगी, tvs से compare करने लगे थे भाई, tvs इतने features दे रहा है, अब हमारा बजाज भी ऐसा features देगा, बट भाई, ऐसा कुछ हुआ नहीं, भाई, क्या सोच रहे थे और क्या हो गया मैं तो भाई, क्या ही बोलू, अब आप लोग कमेंट कर गें, जरूरू बताना आप लोगों को यह बाई कैसी लगी, वैसे बाई, अगर मुझसे पूछोगे तो यही बोलूँगा कि एक बार बाईक को आने तो उसके बाद टेस्ट करते हैं, और कैसी है, देखिए कुछ औ आपको LED दोनों ही बाईक में मिलेगी, जो कि प्रोजेक्टर LED लाइट है, दोनों में मिल जाएगी, लो भी, हाई भी, प्लस दोस्तों मैं आपको बता दू बाईक में आपको एसिट विल स्लीपर कलाज भी देखने को मिला है, इसका भी वेट हा, वो भी चीज आपको बाई इनफिनिटी डिस्प्ले कॉन्सॉल देखने को मिल जाता है, जो कि आपको एनलोग वी डिजितल मिटर इस बाई भी देखने को मिला है, फूली डिजितल मिटर में बजाज भी वी काम नहीं किया है, इसमया आपको बता दू है, ऑईस्बी मोबाइल चार्जर मिला है, गिर इंडिकेटर मिला है डिस्तेंट टुई एम्टीर है एसुरेट ब्रेकिंग मिला हैhus स्ट्रॉंगर ग्रीप आपको देखने को मल जारी है साथ तो मैं आपको बता दू की बाइप ना बहुत ज़्लम बैसा मानने को कहा जा रहा है वाला एंजिन यूज़ किया जाएगा बट ऐसा नहीं हुआ गाईस यह चीज करना मुझे बहुत ज़्यादा अखर रहा है कि आप लोग मेरी बास से एगरी करते हैं तो कमेंट करके ज़रू बदाना अगर वाला एंजिन होता दोनों बाइक में न तो यह बाइक और भी बैट है मतर जो डिजाइन है वो पूरा इंडिया न जी हमारे इंडिया से हमारे इंडिया जो डिजाइन उन्होंने बनाया है बजाज ने यह कहीं से यूज nे किया नה कि यहां तक की गेट आम से यूज किया गया तो यह चीज तो मुझे काफ़ अच्छी लगी बात हम धिकिए आज कल इंडियन मार्केट में बहुत अच्छे सी बाइक सा चुकी है खासकर फीचर्स के मामले में यह अभी भी थोड़ी सी पीछे रहे जाएगी फीचर्स में थोड़ा सा और ध्यान देना था बजाज को पाकि औरल भाई no doubt बाइक तो काफी अच्छी होने वाली है अच्छी है no doubt but depend करता अब आप लोगों को कैसे पसंद आती है देखी कर इस मैं आपको बता दूँ अगर बात करते हैं इसके on road price के बारे में तो यह भाईक on road price लगबख माल लीजे जो F250 है वो 190 के असपास जाएगी और NN250 आपको भी वही लगबख 88 मतब 188 तो 190 के असपास की भी वह भी आपको देखने को मिलेगी 2000 में बाई क्या ही डिफरेंस आजागा लगबख आपको सेम प्राइस देखने को मिलेगा दीखे color option में आपको दोनों भाईक में techno grey and racing red color offer आपको बजात की तरफ से देखने को मिलरा है आने वाले समय में साइद आप लोगों को कुछ और नए color option भाईक में देखने को मिलेगे फिलाल आप लोगों को दो ही colors देखने को मिल रहा है देखिए दोनों भाई का look के बारे में बात करें तो F जो है वो आपको fearing देखने को मिल रही है मतब semi fearing है जाधा fearing यूज नहीं किया गया है एंज जो N आ रही है गया है तो आपको normal naked sport देखने को मिल रही है अपको इस depend करता है कि यह real life में कैसे देखीगी कि देखिए मैं हमेशा कहता हूँ फोटो में देखना और real life में देखने में काफी जदा फरक होता है इस बात को ध्यान रखेगा क्योंकि दोस्तों कहीं ना कई फोटो लेना वीडियो में लेना उसमें फरक हो जाता है आप लोग यह चीज़ समझते हैं देखिए अगर बात करें दोस्तों बाइदोनी बाइक के सीट के बारे में तो यहां पर दोस्तों जहां पक तक मैं देख पा रहा हूँ जो कि आपको N250 जो आई है उसमें आप लोगों को नॉर्मल सीट देखने को मिली है बतला बुजो आपको NS में देखने को मिलती थी सेम वही सीट से आपको इसमें देखने को मिली है और कहिना कि अगर आप डिजाइन देखेंगा न गाई तो एक तो NS और एक तो Pulsar 220 उसी से inspired यहाँ पर डिजाइन किया गया दोनों बाइक को अब देखिए NS को भाई discontinue तो नहीं करेगा बजाज यहाँ बात तो मैं जानता हूँ अगर discontinue करेंगे तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती बाकि दोनों बाइक अपने segment में मुझे ठीक लगी सुमित करते हैं आप पुड़ेस अपडेट रह सके जैहिन वंद्यमात्रम